आए फिरिसे आपका स्वागत है सोमेटाइजेशन डिसॉर्डर के बारे में मैं आपसे आज बात्चीत करने वाला हूं मेरा नाम है डॉक्टर दीपक करकर में मनोविकार सेक्स्रोग सम्मोहन तथा वैसनमुक्टी तग्यों महाराष्ट में अकोला में प्रैट्टिस करता हूं यह सुमेटाइजन डिसॉर्डर यह जो बिमारी है यह तीस साल के पहले इसकी शुरुवात होती है इसमें काफी सारे शारीक लक्षन होते हैं और दो साल से ज्यादा शारीक लक्षन जब रहते हैं मोजूद रहते हैं और वो शारीक लक्षन से वो व्यक्ति के सामाजिक जी लिए आजी समस्या निर्माण होती है क्योंकि उसको यह शारिक प्राब्लम है इसके वज्यए से समस्या निर्माण होती है तो उसको somatization disorder बोलते है मेरे पास में लोग आते तो वो काफी सारे काफी सारी file लेके थपी पांच, दस, पन्दरा अलग अलग डॉक्टर के तरफ से लोग आय रहे थे और बोलते कि देखो इतनी सारी प्रॉब्लेम हमें है और अभी तक सब तरह की जांच पड़ताल किया और उसमें कुछ भी नेकलानी है और कोई डॉक्टर को भी हमारी बीमारी हाथ में आई नहीं है अभी वीमारे इसमें क्या हमे देखेंगे अलग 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 अलक्षन होते हैं तो एक यह की मतलब ख्रॉब था और हात्बय में दर्थ पीट जडरो में धर्थ खार घना चेस्ट गुदर्द़्व और मासिक धर्म संबोख या पेशाप तो यह ग्यारा जो एरिया है इसमें दर्द होना जरूरी है मतलब ग्यारा अलग-अलग बॉड़ी के हिस्से में और ग्यारा में से चार एरी पॉजिट्व है तो वह सुमेटाइशन डिसॉर्ड उसको कहा जा सकता है अब न भीुई आप हमसे जो प्राविम युईडियत रहें प्रॉंशन में प्रण डर्द में दर्द में डर्द में जरूरी है और और वह सो खालुई मेंडर मैंन यूंज में फुलना पेट फुलना नमबर तीन उल्टी होना नमबर चार शौच बार बार लगना और पांच खाने की बहुत सारी चीजों के लिए सेंसिटिव रहना या सेहन नी होना तो पांच लक्षन में से यदि दो लक्षन पचन संस्ता के हैं तो यह सुमेटाइशन डिसॉर्ड तो ये लोग मांच प्चन संस्ता के प्राण में रहते हैं और कुछ न कुछ एठे य यह काफी जगह है प्चन संसता केलक्षन तर्थौ तो फो हैना हो नंबर दो नपन सकत्व नंबर तीन शिगर बतन नंबर चार अनियमित मासिक धर्म नंबर पांच मासिक धर्म का ज्यादा होना और एकली नंबर छे गर्बधारणा में बहुत ज्यादा बार उल्टियां होना एक च्छोगा Counsel Daveै से 27 स्माविल है तो हूं समझते हैं और पहले देखा कि 11 मे से चार नुकि पांच में सद्रल्वास से दो फचन सौसता के प्राबलेम थे मैं से एक शेक्स के बारा वाइक ही प्राबलेम को है हूँ और सखते मतलब ब्रेन का प्राबलिम यह की बिमारी कि मुष्प ऑगकर मळद यह तो हमने में ती और में राजन के दिखिता है वह वुरकुषाओ के 20 इन की वर तकलिप करूंने अलगी में चेह पेशाब पेट में जमाऊना पेट फूल जाना पेशाब के वज़ेसे साथ आक और कान का भ्रम आठ परशग्यान नौ दो-दो दिखना दस अंधापन ग्यारवा बहरापन जैन फिट्स फिट्स अना जटके आना यारदास नहीं होना यारदास निकल जाना बीच-बीच म और कभी-कभी बेहोश ही आना तो इसमें से एक लक्षन दी रहा तम समझते हैं कि इसको Somatization Disorder में यह आ जाता है मतलब वो उसको बीमारी होती है इन चाटे बीमारी में होता क्या है विएमारी में यह है कि अनेक शारिक लक्षन है वो मस्यश के doctor के बास में जाकर आया रहता है सब लक्षन मों चेक करके लेता है सब city scan और सब सब scan पेट के sonography, खुन की जाच, पेशाप की जाच, पेट के सब endoscopy's, colonoscopy's, सब क्या हुआ रहता है है उसको कभी सारे शारीक लक्षन रहते हैं और शाइरिक लॉक्षन ऐसा लगता है कि उसके भी विमारी है मगर शारीक बीमारी रहती है सब तरह की जाश होने के बाद में रॉक्टोब बोल दे केनी है आपको कुछ नहीं हुआ है अबको इसी चिंदा मत करो meditation करो exercise है इसको ऐसा बोलते रहते मगर actually उनको रहते सूमेटाइजेशन disorder यह सूमेटाइजेशन disorder यह मानसिक बीमरी है मानसिक कारण इसका होता है और मानसिक कारण से शैररिक लक्षन दिखाइग देते हैं तो इसका इलाज होना पांच कांसिलिंग नम्बर चह कोm कूंदेटेटेरपी फिर्टिस कोपड स Оп rooftop हो जाते हैं चोंकि काफी सारे शाल इसमें निकल जाते हैं वेमारी के वा diagnostics किoo की ourselves बटृंब। और में एंगले केरे कि तकलीफ होती है। और जिवन के हर शेत्र में परिशानी परिशानी में यह यह लूग परिशानम हो जाते हैं। यह दुखना वह दुखना दर्द होना अनेक डॉप्टर होन। परबात हो जयाते हैं। कुछ में पेशेंट है धोरता कि छहते हम सा श्वह ऑपर की vigil की निचे ये शलम हो जाती तो औरु वार या सा त खाना ही निखा सकता हूँ अचुल खाया हो गालिया औरु लगता है कि गिर जाओंगा, मस्तिश्क फिर रहा है, भूम रहा है, ऐसा लगता है, लोग उनको बहुत दर्द होता है बाड़ी में, तो ये लोग मतलब काम के नहीं रहते, कमाई नहीं कर सकते, उल्टी कमाई बरबाद हो जाती इसमें, तो इनका इलाज जो है, वो साइकेट सब खुशाल रहेंगे, ये वीडियो आपको अच्छा लगा, तो जूरू शेर करो, सबस्क्राइब करो, हमारे नीचे नंबर दिये, हम अनलाइन काउंसिलिंग करते हैं, हमारे यहां लोग आते रहते हैं, यहां लोग भरती होते हैं, इलाज कर लेते हैं, दो हस्पिटल से जहां रिषारों के साथ में, रिषारों के आलनावा लोगों का मभरती करते हैं, सबके लिए मानसीक, स्वास, टिर्वेसन, मुक्त भारत, हमारे इच्छा है, यह हमारे मिशन है, इसमें आपका भेहार लग आएगा, थेंक्यो भेरी मच्चु झाल, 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 झाल